इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. रोपा केकसिल चार टेबलेट का इस्तेमाल पाकिनसन रोग और रेस्टलिस लैग सिंड्रोम यानि की लगातार पैर हिलाते रहने की तीवर इच्छा होना, जो आमतोर पर पैरों की असुविधाजनक और असहत समविधना के कारण होती है, के इलाज में किया जाता है, यह शरीर की हलचल को धीमा करके अत्यधिक जटकों का इलाज करने में मदद करता है, रोपा के एकसिल चार टेबलेट को भोजन के साथ लेना चाहिए, हाला कि इसे रोज एक ही समय पर ले क्योंकि यह शरीर में दवा के समान लेवल को बनाय रखने में मदद करता है, इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में ही ले और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं, तो उसे जल्द ही ले ले, अगर आ के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में शामिल हैं, सिर्ध दर्द, बेहोशी, उल्टी, कमजोरी, मिचली आना, एडिमा, यानि की सूजन, एच्छे गतिविधियों का असामाने होना, और डिस्पेपसिया, यानि की अपच्छ, इस से चक्कर आने और नींद आने की समस्या भ पदलाव या असामाने रूप से बड़ी हुई सेक्स की इच्छा, जुआ खेलने या अनियंत्र खर्च करने की इच्छा जैसे लक्षन हो, तो अपने डॉक्टर को बताएं, क्योंकि ये बहुत हानिकारख हो सकते हैं, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें, और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद